नमस्कार, मैं शिवानी मदान fighter समाचार में आपका स्वागत करती हूं। इस वक्त का जो समाचार आ रहा है वो है मौसम का। जी हां, एक सप्ताह से चल रहे खराब मौसम और आंधी तूफान ओला वृष्टि से अब निजात मिलेगी और शुरू होगी तेज गर्मी। पिछले चार पांच दिनों से राजस्थान सहित कई प्रदेशों में आंधी तूफान तथा ओला वृष्टि जमकर हुई। तेज आंधी और बारिश के साथ साथ ओले भी अनेक स्थानों पर गिरे। इस ओला वृष्टि और बारिश के चलते सर्वाधिक नुकसान किसानों को हुआ, क्योंकि एक तरफ खेतों में खड़ी फसल बर्बाद हो गई, वहीं मंडी में पड़ी फसल भी पानी में बह गई। इस ओला वृष्टि, बारिश और तूफान की जानकारी मौसम विभाग द्वारा पूर्व में ही चेतावनी के रूप में जारी कर दी गई थी। अब मौसम विभाग ने जानकारी दी है कि तूफान का सबसे खतरनाक दौर अब गुजर गया है, आज से गर्मी बढ़ेगी। मौसम विभाग ने कहा है कि पिछले दिनों भारत के कुछ हिस्सों में आंधी तूफान का जबरदस्त कहर देखने को मिला। पश्चिमी, मध्य और उत्तरी भारत में यह तूफान पश्चिमी विक्षोभ बनने से अरब सागर पर बन रही आर्द्रता और बंगाल की खाड़ी से आने वाली पूर्वी हवाओं के टकराने के कारण यह तूफान आया। मौसम विभाग का कहना है कि तूफान का सबसे खराब रहने वाला असर अब खत्म हो गया है और आज से मौसम फिर गर्म रहने वाला है। मौसम विभाग का कहना है कि तूफान का सबसे खतरनाक रहने वाला दौर अब गुजर चुका है। यह भी कहा कि आज से ही पूर्वी भारत को छोड़कर देश के ज्यादातर हिस्सों में मौसम भी गर्म होने जा रहा है।
ताज़ा तरीन खबरों के लिए fighter news को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई न्यूज़ अपडेट होते ही आपके फ़ोन की घंटी बज जाए।
Once again.